C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छह की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय तेरह। सममिति। पृष्ठ दो सौ अट्ठासी। प्रश्नावली तेरह दशमलव दो। एक। यहाँ दी गई आकृतियों में प्रत्येक की सममित रेखाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। A, B, C, D, E, F, G, H और आई में अलग-अलग Aakrutiyan दी गई हैं। दो। नीचे दी गई प्रत्येक आकृति में त्रिभुज को एक वर्गांकित पेपर पर बनाइए। प्रत्येक में सममित रेखा या रेखाओं को यदि है तो उन्हें खींचिए और त्रिभुज के प्रकार को पहचानिए। आप उनमें से कुछ आकृतियों को अनुरेख यानी ट्रेस करना पसंद कर सकते हैं। पहले पेपर को मोड़ने वाली विधि द्वारा प्रयास करें। यहाँ ए, बी, सी और डी चार अलग-अलग Aakrutiyan दी गई हैं, परंतु चारों ही त्रिभुज Aakrutiyan हैं। तीन। निम्न तालिका को पूरा कीजिए। आकार समबाहु त्रिभुज, आकृति खाका या रूपरेखा। यहाँ एक तस्वीर है। सममित रेखाओं की संख्या तीन। आकार वर्ग, आकृति खाका या रूपरेखा डैश, सममित रेखाओं की संख्या डैश। आकार आयत, आकृति खाका या रूपरेखा डैश, सममित रेखाओं की संख्या डैश। आकार समद्विबाहु त्रिभुज, आकृति खाका या रूपरेखा डैश, सममित रेखाओं की संख्या डैश। आकार समचतुर्भुज, आकृति खाका या रूपरेखा डैश, सममित रेखाओं की संख्या डैश। आकार वृत्त, आकृति खाका या रूपरेखा डैश, सममित रेखाओं की संख्या डैश। पृष्ठ दो सौ नवासी। चार। क्या आप एक ऐसा त्रिभुज बना सकते हो जिसमें ए केवल एक ही सममित रेखा हो, बी केवल दो ही सममित रेखाएँ हों, सी केवल तीन ही सममित रेखाएँ हों, डी। कोई सममित रेखा न हो। प्रत्येक में आकृति की रूपरेखा यानी खाका बनाइए। पाँच। एक वर्गांकित पेपर पर ये रूपरेखा बनाइए। संकेत, आपके लिए सहायक होगा यदि आप पहले सममित रेखा खींचें और उसके बाद आकृति को पूरा करें। ए, एक त्रिभुज जिसमें क्षैतिज सममित रेखा तो हो, परंतु ऊर्ध्वाधर सममित रेखा न हो। बी, एक चतुर्भुज जिसमें क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दोनों ही सममित रेखाएँ हों। सी, एक चतुर्भुज जिसमें क्षैतिज सममित रेखा तो हो, परंतु ऊर्ध्वाधर सममित रेखा न हो। डी, एक षटभुज जिसमें केवल दो ही सममित रेखाएँ हों। ई, एक षटभुज जिसमें छह सममित रेखाएँ हों। छह, प्रत्येक आकृति का अनुरेखण यानी ट्रेस कीजिए और सममित रेखाओं को खींचिए। ए, बी, सी, डी, ई और एफ छह अलग-अलग Aakrutiyan यहाँ दी गई हैं। सात, अंग्रेजी वर्णमाला के ए से जेड तक के सभी अक्षरों पर विचार कीजिए। इनमें से उन अक्षरों की सूची बनाइए जिनमें पृष्ठ 290 ए, ऊर्ध्वाधर सममित रेखाएँ हों, जैसा कि ए। बी, क्षैतिज सममित रेखाएँ हों, जैसा कि बी। सी, सममित रेखाएँ न हों, जैसा कि क्यू। यहाँ चित्र में ए दर्शाया गया है। आठ, यहाँ पर कुछ मुड़ी हुई शीट की Aakrutiyan दी गई हैं, जिनकी तह पर Aakrutiyan बनाई गई हैं। प्रत्येक में पूर्ण आकृति की रूपरेखा खींचिए जो डिजाइन के काटने के बाद दिखाई देगी। तेरह दशमलव पाँच। Pratibimb और सममिति। सममित रेखा और दर्पण Pratibimb एक दूसरे से प्राकृतिक तौर पर संबंधित हैं। यहाँ एक आकृति दी गई है जिसमें अंग्रेजी अक्षर एम का Pratibimb दिखाया गया है। आप कल्पना कीजिए कि दर्पण अदृश्य है और आप केवल अक्षर एम तथा इसकी छाया या Pratibimb को देख सकते हैं। वस्तु और उसका Pratibimb दर्पण रेखा के संदर्भ में सममित है। जब एक पेपर को मोड़ा जाता है तो दर्पण रेखा सममित रेखा बन जाती है। तब हम कहते हैं कि छाया दर्पण रेखा में वस्तु का Pratibimb है।
आप यह भी देख सकते हैं कि जब वस्तु परावर्तित होती है तो उसकी लंबाई और कोणों में बिल्कुल भी परिवर्तन नहीं होता है। अर्थात वस्तु की लंबाई और कोण तथा छाया की संगत लंबाई और कोण समान होते हैं। यद्यपि एक तरह से परिवर्तन भी होता है, अर्थात एक वस्तु तथा उसकी छाया में अंतर होता है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि यह अंतर क्या है? संकेत, अपने आप को दर्पण में देखिए। पृष्ठ दो सौ इक्यानवे। इन्हें कीजिए। एक वर्गांकित कागज़ पर एक आकृति ए बी सी बनाइए और इसका दर्पण रेखा एल में Pratibimb A dash B dash C dash ज्ञात कीजिए। ए बी और A dash B dash, B C और B dash C dash, A C और ए डैश सी डैश की लंबाइयों की तुलना कीजिए। क्या ये अलग हैं? क्या Pratibimb एक रेखाखंड की लंबाई में परिवर्तन करता है? ए बी सी और A dash B dash C dash कोणों की माप की तुलना कीजिए। कोण मापक की सहायता से मापिए। क्या Pratibimb कोण के आकार को बदल देता है? A A dash, B B dash और सी सी डैश को मिलाइए। कोण मापक की सहायता से एल और ए ए डैश, एल और बी बी डैश, एल और सी सी डैश के बीच बने कोणों को मापिए। दर्पण रेखा एल और किसी बिंदु और इसके Pratibimb को मिलाने से बने रेखाखंड के बीच बने कोण के बारे में आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं? प्रयास कीजिए। यदि आप दर्पण के सामने 100 सेंटीमीटर की दूरी पर हैं, आपका Pratibimb कहाँ होगा? यदि आप दर्पण की ओर चलते हैं तो आपका Pratibimb किस प्रकार चलता है? इन्हें कीजिए। कागजों द्वारा सजावट। एक पतला आयताकार रंगीन कागज़ लीजिए। इसे कई बार मोड़िए और कागज़ में कुछ जटिल प्रतिरूप बनाइए, जैसा कि यहाँ आकृति में दिखाया गया है। बार-बार आने वाले डिजाइनों में सममित रेखाओं की पहचान कीजिए। ऐसे सजावटी कर्तित कागजों का प्रयोग त्योहारों के अवसरों पर कीजिए। Kalaidoscope. अनेक दर्पणों वाले Kalaidoscope में कई Pratibimb बनते हैं, जिनमें अनेक सममिति की रेखाएँ होती हैं, जैसा यहाँ उदाहरण में दर्शाया गया है। प्रायः दो दर्पण पट्टियों को वी आकार में रखकर प्रयोग किया जाता है। दर्पणों के बीच बने कोण सममित रेखाओं या सममित रेखाओं की संख्या को बताते हैं।
एक Kalaidoscope बनाइए और इसके द्वारा बनाई गई सममित आकृतियों की कुछ और जानकारी प्राप्त करने का प्रयास कीजिए। यहाँ उदाहरण के तौर पर एक चित्र दिया गया है जिसमें Kalaidoscope से बने पैटर्न नजर आ रहे हैं। Kalaidoscope को गत्ते से बनाया गया है, दो दर्पण पट्टियों को वी आकार में रखकर। टूटी हुई चूड़ियां, फीता इत्यादि दर्पण से बेहद सुंदर नजर आते हैं। पृष्ठ दो सौ बानवे। Album. सममित डिजाइनों को एकत्रित करके एक Album तैयार कीजिए। यहाँ पर कुछ नमूने दिए गए हैं। परावर्तीय सममिति का उपयोग। एक अखबार बांटने वाला लड़का अपनी साइकिल को गली में किसी बिंदु P पर खड़ा करता है और अखबार A और B घरों में बांटता है। उसे अपनी साइकिल को कहाँ पर खड़ा करना चाहिए जिससे AP जमा BP दूरी सबसे कम हो। यहाँ एक चित्र में ये सब दर्शाया गया है। ए और बी घर, P बिंदु जहां वो लड़का खड़ा है अपनी साइकिल पर, और त्रिकोण जो बन रहा है इन रेखाओं को जोड़ने से। आप यहाँ पर परावर्तीय सममिति का प्रयोग कर सकते हैं। मार्ग को दर्पण रेखा लेने पर माना ए का Pratibimb ए डैश प्राप्त होता है, तब हम कहेंगे कि बिंदु P cycle को खड़ा करने के लिए उपयुक्त स्थान है जहां दर्पण रेखा ए डैश बी को काटती है। क्या आप कह सकते हैं क्यों? प्रश्नावली तेरह दशमलव तीन। एक। नीचे दी गई आकृतियों में सममित रेखाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। आप अपने उत्तर की जांच कैसे करेंगे? यहाँ छह अलग-अलग Aakrutiyan दी गई हैं। दो। नीचे दिए गए आरेखण को वर्गांकित पेपर पर बनाइए। प्रत्येक को पूरा कीजिए जिससे प्राप्त आकृति में दो बिंदुकित रेखाएं दो सममित रेखाओं के रूप में हों। यहाँ छह अलग-अलग Aakrutiyan दी गई हैं जिन्हें वर्गांकित पेपर पर बनाया गया है। पृष्ठ दो सौ तिरानवे। आपने इस आकृति को कैसे पूरा किया? तीन। नीचे दी गई प्रत्येक आकृति में अंग्रेजी वर्णमाला के एक अक्षर को ऊर्ध्वाधर रेखा के साथ दिखाया गया है। इस अक्षर का दी हुई दर्पण रेखा में Pratibimb लीजिए। बताइए कौन सा अक्षर परावर्तन के बाद समान रहता है, जैसे कौन सा अक्षर Pratibimb में समान दिखाई देता है और कौन सा नहीं। क्या आप कल्पना कर सकते हैं क्यों?
यह चित्र में ए और बी अक्षर दिखाए गए हैं। O, E, M, N, P, H, L, T, S, V, X के लिए प्रयास कीजिए। रंगोली प्रतिरूप। कोलम और रंगोली हमारे देश में बहुत प्रसिद्ध हैं। कुछ नमूने यहाँ दिए गए हैं, उनमें सममिति के प्रयोग पर ध्यान दीजिए। इन प्रतिरूपों को जितना भी संभव हो सके इकट्ठा कीजिए और एक Album तैयार कीजिए। इन प्रतिरूपों में सममित रेखाओं के साथ सममित भागों को ढूँढने का प्रयास कीजिए। पृष्ठ दो सौ चौरानवे। हमने क्या चर्चा की? एक एक आकृति में सममित रेखा होती है। यदि एक खींची गई रेखा आकृति को दो बराबर या समान भागों में बांटती हो, यह रेखा सममित रेखा कहलाती है। दो, एक आकृति में कोई भी सममित रेखा नहीं हो सकती, केवल एक सममित रेखा, दो सममित की रेखाएँ या अनेक सममित की रेखाएँ हो सकती हैं। यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए गए हैं। सममिति की रेखाओं की संख्या, उदाहरण, कोई सममिति रेखा नहीं, एक विषमबाहु त्रिभुज, केवल एक सममित रेखा, एक समद्विबाहु त्रिभुज, दो सममित रेखाएँ, एक आयत, तीन सममित रेखाएँ, एक समबाहु त्रिभुज, अनेक सममित रेखाएँ, एक वृत्त। तीन, रैखिक सममिति परावर्तन से संबंधित होती है। जब हम परावर्तन के बारे में बात करते हैं तो हमें बाएँ दाएँ अभिमुख होने का ध्यान रखना चाहिए। सममिति का हमारे दैनिक जीवन में बहुत उपयोग होता है, जैसे कला में, शिल्प विद्या में, वस्त्र प्रौद्योगिकी, डिजाइन बनाना, ज्यामितीय तर्क, कोलम, रंगोली इत्यादि। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छह की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.